नमस्कार दोस्तो आज हम बना रहे हैं स्प्राउटेट मूंग से नाष्टा बना रहे हैं वो भी एकदम फटा-फट तैयर होने वाला प्रोटीन रिच नाष्टा है इसमें काईबोहेटरेट बहुत कम है विटामिस भी है बनता भी फटा-फट है ब्रेक्पस्ट में का सकते ह हो बच्चों के टिफिन में दे सकते हो या फिर जो बच्चे जीम करते हैं उनको प्रोटीन रिच डायट चीए उसके लिए भी अच्छा है मूंग डाइजेशन में इसी हो है तो सब एज ग्रूप के लिए ये नाष्टा बहुत अच्छा है तो चलो तो देखते हैं क्या कर तो मैंने तवे पे एकदम थोड़ा सा तेल डाला है क्योंकि आज मैं हेल्दी रेसिपी बनाना चाहती हूं तेल गरम उन्हें तक बताती हूं कल शाम को मैंने मूंग भिगो के रखे ते रात को उसका पानी निकाल दिया फिर उसको एक कपड़े में बांद के रखा उसके ब अभी मेरा तेल गरम हो गया है तेल गरम होने के बाद उसमें डालो आधा चममच राई राई चटकने के बाद उसमें अगर आपके पास कड़ी पत्ता है तो आप कड़ी पत्ता डाल दो कड़ी पत्ते में माइक्रो निट्रियंट्स होते हैं वो हेल्प के लिए बहुत अच तो यहां पर मैंने डाल दिये थोड़ा सा जीरा, जीरा चटकने के बाद अपने मूंग जो है उसको अच्छी तरस से धो लो उसमें से पुरा पानी निकाल लो और फिर उसको भी दाल दो तवे पे, मेरी रेसिपी कम है, एक ही प्लेट बनाने तो मैंने तवे पे बनाया, आप कढ़ाई में भी बना सकते हो, मूंग डालने के बाद मैं डाल रही हूँ स्वादा अनुसार नमक, एक बाए सब मिक्स कर लो, और फिर उसमें डालना है मुझे, एक दम थोड़ी सी हल्दी डालना है, कलर के लिए, थोड़ी सी हल्दी पौडर ढाल दी, और अभी हल्दी करो, अभी इसके उपर मुझे डखकन रखना है, यह पूरी रेसीपी में ग्यास की पावर जो है, तो लो टु मीडियम ही रखना है, अभी देखो, एक चार मिनिट के बाद ही अपने मूंग पक के तैयार हो जाएंगे, मूंग तैयार हो गए है, अभी मैंने इसमें हरी मिर् स्वादा नुसार, एक आधा चम्मत से भी थोड़ा सा कम, लाल मिर्च का पावडर, आधा चम्मत से थोड़ा कम, मैंने डालाया धनाजिरा पावडर, गरम मसाले नहीं यूज करने वाली हो मैं, क्योंकि मूंग का ही स्वाद इतना अच्छा आता है, तो हमें कोई गरम मसाल पुदिने के पते हैं, तो पुदिने के पते अगर चटनी है, तो बहुत ही अच्छा है, आप इस पर चाट मसाला भी यूज कर सकते हो, घर में जो भी चीज अविलेबल है, वो आप यूज कर सकते हो, हेल्दी रेसीपी है, इसके लिए मैंने फरसान यूज नहीं किया है, तो घर पे जरूर ट्राइ कर जिये, मूं का नाश्टा, थैंक यू.